गर्मियों के मौसम में होने वाली बिना मौसम बरसात न सिर्फ आपको बीमार करती है, बल्कि इस दौरान मच्छर बहुत ज़्यादा तंग करते हैं। शाम को गलती से भी एक खिड़की खुली हुई रह जाए तो पूरे घर में मच्छरों का अंबार लग जाता है। घर से मच्छर भगाने के लिए कुछ लोग कोयल का इस्तेमाल करते हैं, कुछ लिक्विड और स्प्रे का भी छिड़काव करते हैं। हालांकि जैसे ही इन चीज़ों का असर खत्म होता है, मच्छर दोबारा हमला करने लगते हैं। यकीन मान लीजिए, घर में जैसे ही मच्छर घुसते हैं, सबका दिमाग इन्हीं को हटाने में लगा रहता है। गर्मियों के मौसम में मच्छरों के आतंक ने अगर आपको भी परेशान कर दिया है तो आप कुछ खास घरेलू नुस्खों को ट्राई कर सकते हैं। आइए जानते हैं इसके बारे में। मच्छरों से छुटकारा पाने के घरेलू उपाय। आजकल की लाइफस्टाइल में शायद ही कोई घर होगा जहां पर कॉफ़ी न मिले। कॉफ़ी जितनी लोगों को पसंद आती है, मच्छरों को उतनी ही नापसंद होती है। घर से मच्छरों को भगाने के लिए एक बोतल में पानी लें और इसमें एक चम्मच कॉफ़ी मिलाकर स्प्रे करें। कॉफ़ी के स्प्रे से कुछ ही देर में आपको मच्छरों से छुटकारा मिल जाएगा। घर या आस पड़ोस में जहां पर भी पानी इकट्ठा है, आप वहां पर कॉफ़ी पाउडर या कॉफ़ी ग्राउंड्स को डालकर मच्छरों का नाश कर सकते हैं। लहसुन। लहसुन भी मच्छरों को भगाने का एक अच्छा तरीका है। इसके लिए लहसुन की दो से चार कलियों को हल्का सा मसलकर एक गिलास पानी में उबाल लें। इस पानी को ठंडा करके स्प्रे बोतल में भरकर स्टोर कर लें। शाम के वक्त लहसुन के इस पानी को पूरे घर में छिड़के। ध्यान रहे कि इस पानी को घर के कोनों में जरूर डालें ताकि मच्छर पूरी तरह से घर से दूर भाग जाएं। डॉट सोयाबीन का तेल। सुनने में थोड़ा सा अजीब लग सकता है, लेकिन सोयाबीन के तेल से मच्छरों को भगाना बहुत ही आसान काम है। इसके लिए पाँच से सात रुई के बॉल लें और इसमें सोयाबीन ऑयल लगाएं। इसके बाद इन रुई के बॉल को घर के हर कोने में रख दें। ऐसा करने से मच्छर आपके घर में नहीं पनपेंगे। पुदीने का तेल। मच्छरों को पुदीने की खुशबू से चिढ़ होती है। मच्छर भगाने के लिए पुदीने के तेल को पूरे घर में छिड़क दें। आप चाहें तो पुदीने के कुछ पत्तों को घर के अलग-अलग कोनों में जगहों पर स्टोर करके भी मच्छरों का खात्मा कर सकते हैं। नीम का तेल। घर से मच्छर भगाने के लिए आप नीम के तेल का छिड़काव कर सकते हैं। इसके अलावा आप नीम का तेल शरीर के विभिन्न हिस्सों पर भी लगा सकते हैं। ऐसा करने से मच्छर आपसे दूर रहेंगे।